Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं स्टॉक्स के ऊपर, जिसको हम लोग नेक्स्ट Trading Session में Intraday में ट्रेड करेंगे। तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो चलिए अब जो है एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टॉक है टीसीएस। टीसीएस को हम लोग क्यों सेलेक्ट कर रहे हैं? अगर हम लोग टीसीएस के डेली चार्ट पे यहाँ पे चलेंगे तो क्लियरली हम लोगों को दिख रहा है टीसीएस नीचे के लेवल से बहुत ही अच्छा सपोर्ट लिया है। 3400 के लेवल पे, जहाँ पे कि आपको टीसीएस का मेजर सपोर्ट एरिया है, उस लेवल के अराउंड से आपको बहुत ही अच्छा यहाँ पे सपोर्ट लिया है 3440, 3400। ये एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट रेंज है क्योंकि स्टॉक इस लेवल से कंटिन्यूअसली आपको यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है। यहाँ से फर्स्ट टाइम बाउंस किया है, बाउंस करने के बाद आपको लास्ट Trading Session में गैप डाउन ओपन हुआ था, लेकिन गैप डाउन ओपन होने के बाद आपको बहुत ही अच्छा रिकवरी किया है और स्टॉक ने 3600 के लेवल के ऊपर क्लोजिंग दिया है। तो इसलिए इस स्टॉक में जो है आपको एक अच्छा मोमेंटम नेक्स्ट Trading Session में ऊपर की साइड बन सकता है। तो हम लोग यहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटी के लिए देखेंगे। स्टॉक में हम लोग यहाँ पे बाई करने वाले हैं 3617 के लेवल के ऊपर। 3617 के लेवल के ऊपर जैसे ही स्टॉक यहाँ पे निकलता है, हम लोग यहाँ पे इमीडिएटली बाई करने के लिए देखेंगे। नीचे की साइड हम लोगों का स्टॉप लॉस होने वाला है 3600 के नीचे। अगर स्टॉक 3600 के नीचे निकल जाता है तो हम लोगों का यहाँ पे जो है स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। तो 17 पॉइंट का हम लोगों का स्टॉप लॉस है। ऊपर की साइड पहला टारगेट जो है वो रहेगा हम लोगों का 3640 का, और उसके ऊपर अगर निकलता है तो 3660 का हम लोगों का दूसरा टारगेट रहेगा। सेकेंड स्टॉक की हम लोग बात करें तो HDFC Bank। HDFC Bank में लगातार गिरावट हो रहा था। अगर यहाँ पे हम लोग डेली चार्ट में देखेंगे, मर्जर के न्यूज के बाद से स्टॉक में जो है आपको मर्जर के न्यूज जिस दिन आया था उस दिन बहुत ही अच्छा स्टॉक में रैली दिया था, बट उसके बाद से कंटिन्यूअसली स्टॉक यहाँ पे स्लो एंड स्टडी नीचे जा रहा है। अगर यहाँ पे प्रीवियस थ्री Trading Session में देखें एक अच्छा पुल बैक आया, लेकिन पुल बैक आने के बाद ऊपर से सेलिंग प्रेशर जरूर वापस से यहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे एक बहुत ही छोटा सा ट्रेंड लाइन आपको दिख रहा है डेली चार्ट में, यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छा छोटा सा ट्रेंड लाइन दिख रहा है। वापस से यहाँ पे एक अच्छा सेलिंग प्रेशर कंटिन्यू हो सकता है, तो हम लोग यहाँ पे आपको शॉर्ट करने के लिए देखेंगे। शॉर्ट करने के लिए हम लोग वेट करेंगे, आपको स्टॉक 31350 इस लेवल के नीचे निकलने दीजिए। 1350 के नीचे निकलते ही यहाँ पे हम लोग इमीडिएटली शॉर्ट करने के लिए देखेंगे। स्टॉप लॉस रहेगा 1360 का, पहला टारगेट रहेगा 1340 का, दूसरा टारगेट रहेगा 1330 का। थर्ड स्टॉक है आपको TATA STEEL। TATA STEEL के स्टॉक में भी जो है हम लोगों को नीचे की साइड एक अच्छा ब्रेकडाउन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अगर यहाँ पे हम लोग देखेंगे 1300 के लेवल पे स्टॉक जो है कंटिन्यूअसली यहाँ पे ऑलमोस्ट वन मंथ से सपोर्ट ले रहा था, कंटिन्यूअसली यहाँ पे एक अच्छा सपोर्ट ले रहा था, बट यहाँ पे फाइनली जो है स्टॉक ने 1300 के लेवल के नीचे क्लोजिंग दे दिया है। बहुत ही अच्छा एक बियरिश कैंडल यहाँ पे बन चुका है। नीचे की साइड अगर सपोर्ट देखेंगे तो इमीडिएट सपोर्ट आपको 1240, 12।
थ्री फाइव के लेवल के अराउंड है। तो स्टॉक के पास अभी भी यहाँ पे 30 टू 35 पॉइंट का मूवमेंट है, नीचे की side easily 30 to 35 point का मूवमेंट हो सकता है। हम लोग इस स्टॉक को भी यहाँ पे शॉर्ट करने के लिए देखेंगे। अगर यहाँ पे देखेंगे तो लास्ट के ट्रेडिंग सेशन में एक अच्छा जो है यहाँ पे रेंज बना है। इस पर्टिकुलर रेंज के हम लोग ब्रेक होने का वेट करेंगे। जैसे ही वन टू सेवन फोर के नीचे निकलता है, हम लोग इमीडिएटली शॉर्ट करने के लिए देखेंगे। ऊपर की साइड हम लोगों का स्टॉप लॉस वन टू एट ज़ीरो का होने वाला है। फोर्थ स्टॉक है हिंडाल्को। हिंडाल्को में भी ऊपर के लेवल से जो है एक अच्छा सेलिंग प्रेशर यहाँ पे भी कंटिन्यू दिख रहा है। सिक्स थर्टी के लेवल से कंटिन्यूसली यहाँ पे सेलिंग प्रेशर आ रहा है और अगर यहाँ पे देखेंगे लास्ट के ट्रेडिंग सेशन में एक अच्छे कंसोलिडेशन लेवल को इस स्टॉक ने ब्रेक करके यहाँ पे क्लोज दिया था। नीचे की साइड इमीडिएटली अगर देखेंगे 500 का लेवल है जो कि आपको एक सपोर्ट का काम कर सकता है और यहाँ पे इससे पहले स्टॉक ने सपोर्ट लिया है तो 500 के लेवल तक ये स्टॉक जो है आपको इजीली नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे जा सकता है। तो हम लोग यहाँ पे भी शॉर्ट करने के लिए देखेंगे और फाइव मिनट के चार्ट में अब हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे जो है एक अच्छा सपोर्ट लिया है, इस लेवल के अराउंड आपको एक अच्छा सपोर्ट लिया है। तो जैसे ही ये सपोर्ट लेवल यहाँ पे ब्रेक होता है, जिस लेवल से बाउंस बैक किया था वो लेवल जैसे ही ब्रेक होता है, यहाँ पे आपको 513 का लेवल जैसे ही ब्रेक होता है, हम लोग यहाँ पे इमीडिएटली शॉर्ट करने के लिए देखेंगे। स्टॉप लॉस रहेगा 5 पॉइंट का, 518 हम लोगों का स्टॉप लॉस होने वाला है। पहला टारगेट रहेगा 508 का, दूसरा टारगेट रहेगा 500 का। और लास्ट स्टॉक है वेदांता। वेदांता के भी चार्ट में ऊपर के लेवल से जो है एक अच्छा सेलिंग प्रेशर यहाँ पे भी दिख रहा है, एक अच्छा लेवल यहाँ पे भी ब्रेक हुआ है। अगर यहाँ पे भी देखेंगे बहुत ही अच्छा लेवल जो है 415 के राउंड जो है आपको ब्रेक हुआ है, क्योंकि इससे पहले इस लेवल के नीचे क्लोज नहीं दे पा रहा था। लास्ट के ट्रेडिंग सेशन में इस लेवल के नीचे ऑलरेडी आपको क्लोजिंग दे दिया है। और यहाँ पे अगर देखेंगे एक बहुत ही अच्छा इनसाइड कैंडल का भी फॉर्मेशन आपको हुआ है, मल्टीपल इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है और उसका ब्रेकडाउन भी हो चुका है। तो इस स्टॉक में भी जो है 400 की तरफ एक अच्छा मूवमेंट हो सकता है, जहां पे कि इस स्टॉक को नेक्स्ट सपोर्ट मिल सकता है। तो हम लोग इस स्टॉक को भी यहाँ पे सेल करने के लिए ही देखेंगे। 415 के लेवल के नीचे जैसे ही निकलता है, 415 के लेवल के नीचे जैसे ही निकलता है, हम लोग यहाँ पे भी इमीडिएटली शॉर्ट करने के लिए देखेंगे। 420 का हम लोगों का स्टॉप लॉस रहेगा। पहला टारगेट 400, 410 का रहेगा, दूसरा टारगेट 405 का रहेगा। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों ने सभी लेवल्स को नोट डाउन कर लिया होगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।